Good morning everyone, welcome back to the channel. तो ये है धनतेरस के मॉर्निंग का टाइम। तो सबसे पहले मैंने सोचा था कि आ, खाना जो होता है ना वो लंच में बना के हटा दूँ, क्योंकि ब्रेकफास्ट हमने कर लिया था फ्रूट्स वगैरह। तो मैंने सोचा था फटाफट से मैं सब्ज़ी वगैरह बना के हटा लेती हूँ, उसके बाद मैं रोटी भी सेक के रख दूँगी, क्योंकि दिवाली के एक दिन पहले और दिवाली के दिन इतना सारा काम होता है ना कि आ, मतलब समझ में ही नहीं आता कैसे कौन सा काम करना है। तो बस मैंने ये आलू, गाजर और मटर की सब्ज़ी बनाई थी। उसके बाद फिर मैं शाम को आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये था दिवाली, छोटी दिवाली होती है ना, उस दिन का था ये। तो ये हमारे घर की लाइटिंग पूरी ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। ये है मेरे बेडरूम का बालकनी जो मैं आपको दिखा रही हूँ। मैं हमेशा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि बेडरूम के बालकनी में हमने ओनली प्लांट्स रखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे ना ये थोड़ी सी लंबी बालकनी है, तो इसमें हम लोग ओनली प्लांट्स रखा है इसमें। और इसमें धूप भी ना बहुत ज़्यादा नहीं आता, क्योंकि बहुत ज़्यादा धूप आने से भी प्लांट्स जो सूख जाते हैं। तो बस ये हमारी जो बालकनी है वो डन हो चुकी है डेकोरेट होके। एंड आप देख सकते हो मैं शेयर कर रही हूँ बिल्डिंग, जो यहाँ के लोग दिवाली समझते ही नहीं एक्चुअली होता क्या है। तो जो नॉर्थी है ना या फिर जो आ, हमारे साइड के हैं वो लोग बस दिवाली मनाते हैं। तो बस हमने भी अपने बालकनी को अच्छे से डेकोरेट कर लिया है। एंड उसके बाद फिर हॉल वाली बालकनी थी जो मैं आपको वो भी शेयर कर रही हूँ। तो मेरे घर में टोटल तीन बालकनी है, जो एक हॉल से मतलब मेन गेट से इंट्रेंस जो है वहाँ के सामने ये, तो ये मेरे हॉल की बालकनी है। तो इसको हमने सिंपल डेकोरेट किया था, क्योंकि ये सिटी साइड से है ना, तो बहुत कम इधर से मतलब दिखता है, इधर से पूरी सिटी दिखती है। तो इधर इसको हमने थोड़ा सा कम डेकोरेट किया था, क्योंकि इसमें ना कपड़े उपड़े मैं डालती हूँ सूखने के लिए, और ऑलमोस्ट मेरे सारे काम इसी में होते हैं। जो भी कुछ सुखाना होता है या क्लीन करना होता है सब मैं इसी में करती हूँ, इसलिए मैंने इसमें सिंपल सा डेकोरेट रखा है। एंड बेडरूम वाले बालकनी को मैं अच्छे से मैंने डेकोरेट किया था हम लोगों ने। एंड मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हो चुकी हूँ, मेरे चेहरे से आप लोगों को दिख रहा होगा। तो आगे मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ, ये हमने जो हमारे फ्रेंड्स हैं उनके लिए गिफ्ट लिया है। तो आज इस बार हम लोगों ने सोचा था कि जो हमारे अच्छे फ्रेंड है, काफ़ी क्लोज़ फ्रेंड है, उनके लिए हमने गिफ्ट्स लिया है ये। तो जैसे कि ये है आ, मतलब कि आ, बहुत सुंदर ये गणेश लक्ष्मी, हम लोग जो गए थे ना धनतेरस में, आ, जो मेरे Nose pin आ, मैंने शेयर किया है कि हस्बैंड ने डायमंड का Nose pin हमें आ, मेरे को गिफ्ट किया था। तो बस उसी टाइम हमें ये वहीं पे बहुत अच्छा लगा देखने में, तो हमने ये ले लिया। एक्चुअली इसमें चांदी का वर्क है और इसमें जो मेटल वगैरह होता है वो मिक्स है। और ये सारी मिठाई है, ये सब भी पूरे फ्रेंड्स को ही देने हैं, तो वो भी मिठाई है। तो मैं सारी चीज़ें ना अभी डाइनिंग टेबल पे ही असेंबल करके रख रही हूँ, क्योंकि पूजा वाला सामान मैं पूजा के रूम में रख रही हूँ और ये गिफ्ट वाले आइटम्स जो है मैं वो डाइनिंग टेबल पे ही असेंबल करके रखी ताकि सबको देने में ना ईजी हो, इसलिए। तो ये सारी मिठाई की डब्बे हैं, ये सारी मिठाई के डब्बे ना सब गिफ्ट देने वाले हैं, बड़े बड़े हैं वो फ्रेंड्स के लिए हैं और छोटे छोटे हैं वो जो हाफ हाफ के जी के वो वर्कर्स के लिए हैं। एंड ये है मेरा जो धनतेरस दिवाली जो भी गिफ्ट आप समझ लो वो है। तो ये है डायमंड का Nose pin. तो हम लोग गए थे जीआरटी, वहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ थी और मार्केट में इतनी ज़्यादा रश थी ना कि मैं कुछ सूट ही नहीं कर पाई। तो ये काफ़ी एक्सपेंसिव है क्योंकि आजकल तो सोने चांदी और प्लेटिनम और डायमंड के भाव तो सब जानते ही। काफ़ी मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, एक्चुअली मुझे ये सरप्राइज़ मिला था। मुझे मेरे हस्बैंड ने कहा था कि चलो कुछ दिवाली स्पेशल कुछ ले लेते हैं भगवान वगैरह को कुछ, तो मैं बस ऐसे ही गई थी कि हाँ चलो, बट मुझे वहाँ जाके सरप्राइज़ मिला, बहुत अच्छा लगा। क्योंकि प्लानिंग करके कुछ खरीदते हो तो ऑलरेडी हमें पहले से ही पता होता है कि हाँ आ, मतलब ये चीज़ लेना है। बट वहाँ जाके आ, मैंने बहुत मना किया था कि बहुत एक्सपेंसिव है मत लो, बट उन्होंने कहा था कि नहीं तुम तो ऐसे Nose pin पहनती नहीं, फिर भी ओकेजनली पहनती हो तो ले लो। उसके बाद फिर ये दिवाली की मॉर्निंग का टाइम है, जब मैं फ्रेश होके फटाफट से मैं अपने लिए चाय बना के पीऊँगी और मैं फुल एनर्जी के साथ पूरा काम करूँगी। तो ये मैंने सारे आरूस के जो पुराने बोतल्स हैं ना वो मैंने हटा दिए हैं। इसको मैंने हस्बैंड को बोला है कि आप एक थैली में करके गाड़ी के डिक्की में डाल लो ताकि किसी गरीब बच्चों को जो सिग्नल वगैरह साइड में बैठते हैं उनको दे देना। अब इधर फटाफट से मैं करूँगी बालकनी क्लीन, क्योंकि मेरी हाउस हेल्पर है आज छुट्टी में। तो मैंने जो कपड़े लगाए थे रात में वो भी मैंने सारे कपड़े बालकनी में डाल दिए हैं धुलने के लिए। और अभी फटाफट से बालकनी क्लीन करूँगी क्योंकि मुझे इसमें दिया वगैरह डालना है और सारे पूजा पाठ का सामान धो धो के सुखाना है, इसलिए। तो बालकनी मेरी हो चुकी है क्लीन और आज का वेदर काफ़ी अच्छा था, धूप वूप अच्छे से निकली हुई थी और मैंने चादर वगैरह भी सब डाल दिया था। सारे कपड़े धुलते चले जाते हैं ना तो जमा नहीं होता। और ये एक पॉट मैंने लिया था डेकोरेशन के लिए, मुझे ना जब हम लोग गए थे ना दिवाली शॉपिंग में तो वो मैंने लिया था, बहुत अच्छा मुझे एक्चुअली ये लगा था। ये मिट्टी का नहीं है, पता नहीं उन्होंने कोई मेटल कुछ ऐसा बोला था उसका है। तो इसमें पानी भर दिया है, फ्लावर में सेट कर दूँगी, बहुत सुंदर लगता है ये देखने में, बहुत सुंदर से डेकोरेट किया गया है। तो अभी तक मेरे डाइनिंग टेबल पे आ, मतलब ये रखा ही हुआ है, फ्लावर जैसे उसमें रखा था ना मैंने सेम टू सेम वैसे ही फ्लावर है, मैं थोड़े भी नहीं ख़राब हुए हैं। तो मुझे ये बड़ा अच्छा लगा था तो मैंने ये ले लिया था। एंड उसके बाद फिर दिवाली के काम में इतना बिजी हो जाता है ना इंसान कि मैं क्या ही बताऊँ। तो घर वगैरह सारा मेरा क्लीन हो गया था, ऑलमोस्ट मेरे सारे काम डन हो चुके थे। अब उसके बाद फिर आगे की दिवाली, दिवाली का काम तो ख़त्म ही नहीं होता होता, मतलब दिवाली के अगले दिन ना इतनी थकान हो जाती है ना कि पूछो ही मत। अब ये है मेरा दिवाली लुक, मैंने पहनी थी साड़ी, लगाया था गजरा, ज्वेलरी वगैरह जितने होते हैं सब पहने थे। अच्छा, मुझे किसी ने कमेंट किया था कि आप साड़ी पे मंगलसूत्र क्यों नहीं पहनते, तो जिसने भी कमेंट किया मैं उनको बता दूं कि हम लोग पहले गुड़गांव में रहते थे, तो गुड़गांव में एक्चुअली हमने सारी ज्वेलरी जो होता है ना वो बैंक में डाला हुआ है। और गुड़गांव से आते टाइम ना जो थोड़े बहुत कम यूज होते हैं ना, जैसे टीका और नथ वगैरह जो होता है, जैसे वट सावित्री में या तीज वगैरह में यूज होता है, वो मैं थोड़े बहुत ज्वेलरी लेकर आई हूँ। बाद बाकी मेरे सारे के सारे जो हैवी हैवी ज्वेलरी है वो सारे मेरे बैंक में रखे हुए हैं। तो मैं बस जो साथ में लेके चलती हूँ मैं वही यूज कर लेती हूँ। तो बस मैंने दो तीन जो गोल्ड के होते हुए पहन लिए थे गले में। उसके बाद फिर ईयर रिंग वगैरह जो भी होता है, कंगन चूड़ी सारे मैंने पहन लिए थे। उसके बाद ये हमारी हो रही है पूजा, और पूजा मतलब आ, आ, पूजा ऑलमोस्ट सारी तैयारी मैंने कर दी थी और मैंने पहन ली अपनी Nose pin, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी लग रही थी। और उसके बाद फिर जो मैंने पूजा का सारा तैयारी कर लिया था, उसके बाद हस्बैंड फिर पूजा की जो आगे की विधि होती है वो सारी चीज़ें कर रहे हैं फटाफट से। तो बस आरुष इतना परेशान था ना, वो कर रहा था वो कि उसको ना पटाखा जलाना है, पटाखा जलाना है, बस वो उसी के लिए परेशान था कि मुझे पटाखा जलाना है, जल्दी चलो जल्दी चलो। बट पूजा में तो वैसे भी एक घंटा तो ऐसे लग ही जाता है, एक से सवा घंटा आरती वगैरह सब कुछ करते करते। वैसे मैंने पूजा का सारा चीज़ ना शाम को ही मतलब सब कुछ कर लिया था, स्वास्तिक वगैरह बना लिया था सब कुछ, बस भगवान को स्थापित करना था क्योंकि वो पूजा के टाइम में ही स्थापित करते हैं इसलिए। और ये हो रही है हमारी पूजा, तो आप देख सकते हो आरुष बीच में बस उसको पटाखा चाहिए उसको। अच्छा, बच्चे को ऐसे स्वीट्स खाने के लिए आप दोगे तो वो बिल्कुल नहीं खाते हैं, बट जब पूजा का टाइम होता है ना उस टाइम में उनको मिठाई खाना होता ही होता है। तो बस वही पूजा का हम लोग सब कुछ जल्दी जल्दी कर रहे थे। एंड खाना भी नहीं एक्चुअली मैंने बनाया था, खाना मैंने बनाया था रात को जब हम लोग पटाखे वगैरह फोड़ के आए थे। और सबसे मेन क्या है ना कि मैंने सब कुछ शूट किया, बट जो पूजा के बाद हम लोग फ्रेंड्स से मिले थे या फिर मतलब सारा जो हम लोग का एंजॉयमेंट था ना वो मैं कुछ शूट नहीं कर पाई, क्योंकि जब हम लोग पटाखा जलाने गए थे ना तो आरुष के आँख में पता नहीं डस्ट चला गया था या फिर पटाखे का कोई धूल चला गया था, जो भी हो उसको इतनी ज़्यादा इचिंग हो रही थी, इतनी ज़्यादा इचिंग हो रही थी कि हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे कि अब पता नहीं डॉक्टर से दिखाना पड़ेगा कि पता नहीं क्या होगा। तो बस वही सारी चीज़ें थी। एंड उसके बाद मैं सब कुछ इनको बता रही थी कि ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। पूजा पाठ में बहुत ज़्यादा हेल्प कर देते हैं कि ये नहीं है। जैसे मैं किसी दिन मैं सुबह नाश्ता कर लेती हूँ तो फिर यही पूजा कर लेते हैं। घर में होते हैं तो ऑलमोस्ट यही हस्बैंड ही पूजा कर लेते हैं सुबह की, शाम की मैं कर लेती हूँ। तो बस यही हो रही थी पूजा वूजा की तैयारी। और साड़ी पहनने मुझे अच्छे से एक्चुअली आता नहीं है, फिर भी मैंने पूरी कोशिश की थी अच्छे से साड़ी पहनने की। उसके बाद अभी फटाफट से पूजा वगैरह करके हम लोग जाएंगे पटाखे जलाने के लिए। और उसको देख सकते हो, उसको बीच में कभी बैठना है लास्ट में तो वो एक डब्बा लेके बीच में बैठ गया था कि मुझे इसी पे बैठने दो। और आरुष का कुर्ता भी हमने यहीं से लिया था, पेंटालून से, सॉरी लाइफस्टाइल से हमने लिया था कि आ, फिर बाद में मुझे किसी फ्रेंड ने कहा कि तुमने मान्यवर में ट्राई नहीं किया, मान्यवर में ना छोटे बच्चों का एक्चुअली मिल जाता है अच्छे से। तो मैंने कहा चलो नेक्स्ट टाइम किसी फेस्टिव में ना मान्यवर भी मैं ट्राई करके देखूँगी। उसके बाद दिवाली के दिन इतने काम हो जाते हैं ना कि पूछो मत। तो पंच देवता का सब कुछ करना था, सब स्थापित करना था, बस उसी में सारा टाइम लग गया।
और खाना मैं जैसे कि मैंने पहले भी बताया, खाना मैंने नहीं बनाया था तो फटाफट से आ, सारा कुछ करने के बाद आधे घंटे में हमने ग्यारह साढ़े ग्यारह में खाना बनाया था। और उसके बाद फिर खाना वाना खा के हम लोग इतने ज़्यादा थक गए थे ना कि अगले दिन हिम्मत ही नहीं थी उठने की, नौ साढ़े नौ बजे हम लोग उठे थे। तो कैसा रहा आप लोगों का दिवाली ज़रूर बताइएगा। सबकी दिवाली अपने अपने तरह से लोग मनाते हैं, क्योंकि दिवाली में ना खर्चा करने का कोई अंत नहीं है और ना ही भगवान को चढ़ाने का कोई अंत होता है। और आप देख सकते हो बीच में आरुष पूरे पटाखा पटाखे लेके बैठा हुआ है कि मुझे बस चलना है चलना है, और बीच में उसने एक डब्बा रख लिया, उस पर वो बैठा हुआ है। और यही सब था। फिर हम लोग ना सारा मंत्र वगैरह था वो फ़ोन से ही निकाल के हम लोग कर रहे थे, जो हम लोग को एक्चुअली आता है हमने पहले ही कर लिया था। फिर आरती वगैरह जो है हम लोग ऐसे ही सब कर रहे थे। तो काफ़ी अच्छे से हमारी पूजा संपन्न हुई। आप लोगों की पूजा कैसे हुई ज़रूर बताइएगा। काफ़ी विधि विधान से हम लोगों ने कर लिया था। धनतेरस पूजा भी अच्छे से की थी। बट क्या होता है ना कि अकेले आ, सारा काम भी करो, फिर अकेले वीडियो शूट भी करो, सब कुछ करो ना, पॉसिबल नहीं होता है। अगर वीडियो शूट करने के लिए आपके साथ कोई हो ना हेल्प करने के लिए, तो एक एक चीज़ ना जो यूट्यूबर होते हैं वो शूट कर लेते हैं। बट हम लोगों का क्या है ना कि आ, मतलब आ, अकेले ही सारा चीज़ करना होता है, वीडियो शूट भी करो। तो नॉर्मल लाइफ में Daily vlog में क्या होता है ना कि हम लोग शूट कर लेते हैं, बट फेस्टिव टाइम में क्या होता है कि सब कुछ करना भी पड़ता है और वीडियो भी शूट करना होता है, तो वो कुछ कुछ चीज़ें ना छूट जाती है, वो पॉसिबल नहीं हो पाता। और हो गया हो गया है हमारा पूजा पाठ। अभी मैं फटाफट से सब कुछ देख के, कुछ फ्रेंड आने वाले हैं तो उनके लिए मैं वही थोड़ा सा घर वर देख रही हूँ कि ठीक है कि यार उसने ऐसे वैसे कर दिया है। तो बस ये था हमारा दिवाली का ब्लॉग। कैसा लगा धनतेरस का, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। और मेरा छोटू सा ब्लॉग था। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं अपने डेली के ब्लॉग लेकर आती रहती हूँ। डेली मेरा लाइफस्टाइल, रहन सहन, खाना पीना जो भी है। और उसके बाद जो मेरे फ्रेंड्स आए थे, फ्रेंड्स के welcome में इतना टाइम लग जाता है ना कि फिर पता ही नहीं चलता कि वीडियो शूट करना है, क्या करना है। और ये थे हमारी लक्ष्मी पूजा, गणेश पूजा की जो एक झलक है वो। तो अच्छा लगा हो तो ज़रूर बताइएगा, कमेंट कीजिएगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये हमारी पूजा की एक झलक है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है वो। और अगले दिन फिर सारा कुछ हटाना होता है, जितना हमसे हो पाता है, जो हमने देखा है अपने बड़ों को करते हुए, उसी के हिसाब से हम करते हैं। तो बस यही था हमारा पूजा का ब्लॉग। चलिए फिर मिलते हैं कल के नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए टाटा, बाय बाय।